तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। स्वागत है आपका यहाँ पे जो है फिफ्थ एपिसोड में। तो आज मैं एक्सप्लेन करूंगा I will love with the villainess episode number fifth को। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही वीडियो के नीचे comment कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसे लगती है। अगर आप फोर्टी comment कर दोगे तो ही मैं अगला जो पार्ट है इस वीडियो का यानी अगला एपिसोड वो लेके आऊँगा, वरना मैं नहीं लेके आऊँगा, क्योंकि मैं वीडियो आपके लिए बनाता हूँ। अगर आप comment नहीं करते तो मुझे नहीं पता लगता कि आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैं मान लेता हूँ कि अगर आप comment नहीं करोगे तो आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी है। इसलिए आपसे यहाँ जोड़ के विनती कि प्लीज़ आप comment कीजिएगा कि आपको जो अगला एपिसोड है वो कब तक चाहिए। अगर आप फोर्टी comment कर दोगे तो मैं आपके लिए अगला एपिसोड बना कर ले आऊँगा, तो प्लीज़ आप comment कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में जो कैस्टिलिया होती है ये बोल रही होती है कि आखिर ये जो मॉन्स्टर है ये यहाँ पे क्या कर रहा है। रीना बोलती है कि आप डरिए मत, ये जो है खतरनाक मॉन्स्टर नहीं है, ये जो है एक फैमिलियर मॉन्स्टर है। कैस्टिलिया बोलती है क्या तुम उस हादसे को भूल गए हो जो अभी भी हुआ था, वो जो है काफी खतरनाक था, ये मॉन्स्टर भी काफी खतरनाक है। रीना कहती है लेकिन ये मॉन्स्टर तो स्वीट है और हमने इसका नाम भी रखा है रेरीला। तो कैस्टिलिया कहती है कि आखिरकार तुम जो ये सब क्या कर रहे हो, तुमने मेरा नाम क्यों यूज किया है? चलो छोड़ो इस बातों को, मैं जो हूँ जा रही हूँ टीचर के पास और उनको मैं बोल दूंगी, वो जो है मॉन्स्टर को मार देंगे। यहाँ पे रीना कहती है कि प्लीज आप मत जाइए, इस मॉन्स्टर को मैंने बहुत सारे मैनर्स सिखा दिए हैं। उसके बाद रीना यहाँ मैनर्स दिखा रही होती है, लेकिन यहाँ पे जो मॉन्स्टर होता है वो कुछ भी नहीं कर रहा होता। रीना अगर उसको बैठने को बोलती तो साइड में हिल जाता, इसी तरह वो पोजीशन चेंज कर रहा होता है। यहाँ कैस्टिला कहती है ये कुछ कर थोड़ी रहा है, ये तो पोजीशन चेंज कर रहा है बस। तभी मॉन्स्टर यहाँ पे जो है फॉर्म चेंज करता है और ये कैस्टिलिया की तरह दिखने लग जाता है। यहाँ कैस्टिलिया काफी खुश हो जाती है। रीना बोलती है कि जब भी इसके पास कोई ब्यूटीफुल लड़की होती है ये उसी की तरह बदल जाता है। कैस्टिलिया पूछती है क्या तुम सच बोल रही हो, तो रीना बोलती कि हाँ, लेकिन आधा सच। ये मन में बोलती है, ये बोलती है कि यहाँ पे जो है ये किसी भी फॉर्म में आ सकता है, जो इसके पास होगा उसी तरह ये बदल जाएगा।
यही।
कैस्टिलिया कह रही होती है कि वैसे ये काफी ज्यादा क्यूट है, ठीक है तुम जो हो इसको रख सकती हो, लेकिन तुम जो हो इसका जो नाम है वो चेंज कर देना और साथ ही इसे जो है थोड़ा बहुत डिसिप्लिन सिखा देना। तो यहाँ पे रीना डिसिप्लिन के लिए हाँ बोलती है, ये नाम के लिए बोलती है कि नाम के लिए आप जो है काफ़ी लेट हो चुकी हैं, अब तो इसका नाम ये चेंज नहीं हो सकता क्योंकि इसको भी ये नाम अच्छा लगता है और मुझे भी ये नाम अच्छा लगता है, ये कितना प्यारा है बिल्कुल आपकी तरह। जिसके बाद जो सीन होता है वो चेंज होता है, हमें जो है एकेडमी एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट दिखाया जाता है, जहाँ पे जो कैस्टिलिया होती है वो पास हो चुकी होती है, ये काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। तभी रीना इससे भी ज़्यादा खुश होती है, ये बोलती है कैस्टिलिया कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है। तभी रोड आ जाता है और ये बोलता है कि अभी तुम लोगों ने यहाँ पे एग्जाम का फर्स्ट स्टेप पार किया है, अभी जो सेकंड स्टेप है वो बाकी है, सेकंड स्टेप में तुम्हें जो है टेस्ट देना पड़ेगा, तुम्हें जो है लड़ाई करके दिखाना पड़ेगा। तभी जो रॉकी होता है वो मिशेल के पास जाता है और बोलता है कि तुमने भी एग्जाम को दिया था। तो यहाँ मिशेल कहती है कि हाँ मैंने भी एग्जाम को दिया था।
रॉकी बोलता है, लेकिन मुझे पता नहीं था कि तुम्हें भी इस एकेडमी में इंटरेस्ट है। तो यहाँ मिशेल कहते हैं कि असल में कैस्टिलिया और यहाँ पे जो रीना है वो भी एग्ज़ाम को दे रही थी और उन्होंने मुझे कहा तो मैं भी जो हूँ मान गई। जहाँ पे जो कैस्टिलिया होती है वो रीना को चैलेंज दे रही होती है। ये बोलती है कि अगर तुम जो एग्ज़ाम को पास आउट नहीं हो पाई तो तुम इस एकेडमी को छोड़कर चले जाना। तभी रीना कहती है कि अगर मैं पास आउट हो गई तो आपको जो है मेरा कहना मानना पड़ेगा। उसके बाद कैस्टिलिया मान जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं यहाँ दो बच्चे बोल रहे होते कि तुम सभी का स्वागत है। उसके बाद हमें बताया जाता है यहाँ पे फ़र्स्ट मैच का सीन, जहाँ पे रॉकी और जो सेटो है वो लड़ने वाले हैं। और सेकंड मैच में यहाँ जो रोड है और जो मिशेल है वो भी लड़ने वाले हैं, लेकिन जो थर्ड मैच है वो यहाँ कैस्टिलिया और रीना के बीच में है। जिसके बाद यहाँ पे जो है बैरियर लगा दिया जाता है ताकि आसपास जो चीजें हैं उनको डैमेज ना होए। जिसके बाद जो रॉकी होता है वो यहाँ बोलता है सेटो को कि तुम जो मेरा ध्यान रखना, मेरे साथ थोड़ा सा इजी आना, तुम थोड़ा सा आराम से लड़ना मेरे साथ। उसके बाद सेटो जो होता है यहाँ पे मैजिक का यूज करता है रॉकी के ऊपर। यहीं पे जो अनाउंसमेंट करने वाले बंदे होते हैं ये बोलते हैं कि जो सेटो है उसने एकदम से अटैक कर दिया। तभी रॉकी को देखते हैं जो वाटर अटैक कर देता है। ये बोलता है कि मैं जो हूँ लॉन्ग डिस्टेंस में आराम से लड़ सकता हूँ, लेकिन शॉर्ट डिस्टेंस में मैं नहीं लड़ सकता। जिसके बाद ये यहाँ बर्फ जमा देता है और साथ ही रॉकी हमला कर देता है सेटो के ऊपर, लेकिन सेटो इसके हमलों से बच जाता है बड़े आराम से। जिसके बाद सेटो यहाँ पे जो है हवा में उड़ता है और रॉकी के ऊपर हमला कर देता है अपने मैजिक से, लेकिन तभी रॉकी इसको बर्फ के अंदर बंद कर देता है। सेटो यहाँ पे उस बर्फ को तोड़ देता है और ये पीछे आ जाता है रॉकी के और ये बोलता है कि अब बोलो। तो रॉकी बोलता है कि मैं हार मानता हूँ। यहीं पर जो सेटो होता है वो जीत जाता है। तो अगला मैच रोड और मिशेल का होने वाला है, जहाँ पे मिशेल बोलती है कि मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ क्योंकि मैं आपके साथ लड़ पाई। तो यहाँ रोड बोलता है कि तुम उसकी टेंशन मत लो, तुम जो अपना बेस्ट देना। जिसके बाद रोड यहाँ शुरू कर देता है अपने हमलों को, लेकिन मिशेल भी यहाँ पे अपना मैजिक का यूज करती है और इसके हमलों को गायब कर देती है। रोड दोबारा से हमलों का यूज करता है और इस बार यहाँ पे बहुत खतरनाक सा धुआं सा उड़ जाता है, लेकिन हम देखते हैं मिशेल को कुछ भी नहीं हुआ होता। ये जो है शील्ड लगा के यहाँ पे बच जाती है। रोड बोलता है जितना मैं सोचा था तुम जो उससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बन रही हो। जिसके बाद रोड यहाँ पे लगातार हमला कर रहा होता है। तभी हम देखते हैं थोड़ी देर बाद रोड हमला बंद करता है। तभी मिशेल बोलती है कि मैं हार मानती हूँ और ये बोलती हुई गिर जाती है नीचे। यहाँ पे जो रीना होती है वो आ जाती है। कैस्टिलिया रीना से पूछती है कि इसको क्या हो गया है, तो रीना बोलती है मुझे लगता है कि यहाँ पे जो रोड है उनके हमलों के कारण जो एयर की जो कैपेसिटी थी वो बंद हो गई थी। यहाँ पे रीना बोलती है कि असल में जो मिशेल थी वो शील्ड के अंदर तो बंद थी ही, लेकिन बाहर से जो ऑक्सीजन था वो भी बंद हो गया था यहाँ पे जो रोड के मैजिक के कारण। यहीं पे रॉकी रोड को बोलता है कि आपने काफी गलत किया। और यहाँ पे हम देखते हैं मिशेल को ये दोनों मिलके जो है ले जा रही होती है नर्सिंग ऑफिस में। तभी ये अपना जो मॉन्स्टर होती है रीना वो भूल जाती है। यहीं पे सेटो उसके मॉन्स्टर को देख लेता है। और यहाँ पे हम देखते हैं जो अनाउंसमेंट करने वाला बंदा होता है ये बोलता है कि अब जो फाइनल मैच है वो आने वाला है।
है।
तभी यहाँ कैस्टिलिया रीना को बोल रही होती है कि अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। तो यहाँ पे रीना बोलती कि हाँ हम काफी मजे करेंगे। तो कैस्टिलिया बोलती है कि ये जो है मजे के लिए नहीं है, मैं तुम्हें सबक सिखा के रहूंगी। तभी मैच स्टार्ट होता है। यहाँ पे रीना कोई अटैक नहीं कर रही होती। कैस्टिलिया बोलती है क्या हुआ, तुम कोई अटैक नहीं करने वाली क्या? रीना बोलती है कि मैं जो हूँ आपको घूर रही हूँ, यही मेरा अटैक है। तभी यहाँ कैस्टिलिया गुस्सा हो जाती है। रीना बोलती है ठीक है आप कह रही हैं तो मैं अटैक कर देती हूँ। जो रीना होती है वो कैस्टिलिया को बंद कर देती है एक जो है बॉक्स के अंदर, लेकिन यहाँ पे जो कैस्टिलिया होती है वो उस बॉक्स को तोड़ देती है। फिर रीना पत्थर से हमला करती है, कैस्टिलिया आग से हमला करती है, जिसके बाद रीना के पत्थर जल जाते हैं। यहाँ पे जो कैस्टिलिया होती है वो भी दोबारा आग से हमला कर रही होती है, लेकिन तभी रीना यहाँ पे जो है पत्थर वाला अटैक कर देती है, जिससे यहाँ पे रीना बच जाती है।
लेकिन
जिसके बाद जो कैस्टिलिया होती है वो हमला करती है, लेकिन हमला साइड से मुड़ जाता है, जिसके बाद वो हमला पीछे से आता है। यहाँ पे जो है बहुत सारे पार्ट में डिवाइड होके, जिसके बाद जो रीना होती है वो पत्थर वाला हमला करती है और यहाँ पे उन आगों को रोक रही होती है। तभी यहाँ पे जो रोड होता है वो बोलता है कि मैच काफी अच्छा चल रहा है। तभी सेटो बोलता है वैसे तुम्हें नहीं लगता कि यहाँ पे जो रीना है वो पहले ही जो है कैस्टिलिया के हमलों के बारे में जानती है? तो रोड बोलता है शायद इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो रीना है वो हमेशा कैस्टिलिया के बारे में सोचती रहती है, इसलिए वो सारे अटैक के बारे में जानती होगी।
है।
यहीं पे रीना मन के अंदर बोल रही होती है कि मैंने गेम के अंदर सारे जो अटैक थे उनको जो है यहाँ पे याद कर लिए थे, इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही। तभी यहाँ पे कैस्टिलिया रोड वाला अटैक करती है रीना के ऊपर, ये लगातार अटैक कर रही होती है, लेकिन यहाँ पे जो रीना है वो भी जो है यहाँ पे उस अटैक को रोक रही होती है।
है।
लेकिन तभी हम देखते हैं रीना यहाँ पे अब जब पत्थर होती है वो फेंक देती है कैस्टिलिया के ऊपर, जिसके बाद कैस्टिलिया पत्थर के अंदर बंद हो जाती है, लेकिन कैस्टिलिया पत्थर के ऊपर से कूद के बाहर आ जाती है। ये बोलती है ये पत्थर मुझे नहीं रोक पाएगा, जिसके बाद कैस्टिलिया यहाँ पे सबसे पावरफुल अटैक करती है, लेकिन ये अटैक रीना को नहीं लगता, ये साइड से निकाल देती है। कैस्टिलिया बोलती है तुम्हें क्या लगता है मैंने मिस कर दिया? मैंने मिस नहीं किया, मैं सिर्फ तुम्हें दिखाना चाहती थी कि मैं कितना पावरफुल अटैक कर सकती हूँ। तभी रीना एक गड्ढे को खोल देती है जिसमें कैस्टिलिया नीचे गिर जाती है। कैस्टिलिया बोलती है ये गड्ढा मुझे नहीं रोक पाएगा, लेकिन यहाँ पे रीना उस गड्ढे को और भी गहरा कर देती है, जिसके बाद वो और भी नीचे गिर रही होती है। यहीं पे सेटो आ जाता है और ये बोलता है तुम्हें हार मान लेनी चाहिए, क्योंकि जो रीना है वो जो है डुअल कास्टर है और वो चाहती तो तुम्हारे फायर अटैक के आगे वो जो है अपना जो वाटर अटैक है वो कर सकती थी, लेकिन उसने अभी तक नहीं किया। उसके बाद जो कैस्टिलिया होती है वो हार मान जाती है, जिसके बाद जो रीना होती है वो जीत जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कैस्टिलिया यहाँ पे नेम्स को पढ़ रही होती है, जिसके अंदर सबका नाम होता है और उसका भी नाम होता है। वो काफी ज्यादा कंफ्यूज हो जाती है। तभी एक बंदा यहाँ पे आता है और बोलता है कि वैसे जो अभी टेस्ट हुआ था वो जो है यहाँ पे रिजल्ट के ऊपर बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं डालेगा। तुम जीतो चाहे कुछ भी करो, उससे कोई दिक्कत नहीं। तुम लोग यहाँ पे एकेडमी के अंदर आ चुके हो, इसका मतलब आ चुके हो। जिसके बाद जो रीना होती है वो यहाँ पे खड़ी होती है। कैस्टिलिया बोलती है ठीक है मुझे पता है तुम जीत चुकी हो, तो बताओ तुम क्या करवाना चाहती हो मुझसे। तो रीना कहती है मैं चाहती हूँ कि आप मुझे एक प्रॉमिस दें कि यहाँ पे कुछ भी हो जाएगा लेकिन आप हार नहीं मानेंगी। जिसके बाद कैस्टिलिया कहती है ठीक है मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं जो हूँ यहाँ पे हार नहीं मानूंगी चाहे कुछ भी हो जाए। कैस्टिलिया पूछती है क्या तुम सही में यही चाहती थी? तो रीना बोलती कि हाँ मैं यही चाहती थी। जिसके बाद हम देखते हैं सीन जो है चेंज होता है। यहाँ पे हमें सेट दिखाया जाता है और बोलता है कि आखिर वो इस मॉन्स्टर के साथ क्या करना चाहती थी। यहीं पे एपिसोड खत्म हो गया है। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो प्लीज़ comment करके जाइएगा। अगर आप comment करेंगे तो ही आपको अगला एपिसोड देखने को मिलेगा। तो ये जो है मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप सभी मिलके यहाँ पे फोर्टी comment कर दीजिए ताकि मैं अगला एपिसोड ला सकूँ। तो यहीं पे एपिसोड को ख़त्म कर देते हैं। तो मैं मिलूंगा आपको जो है इसकी अगली वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय और साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा।